नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिल डॉलर है और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।
ओके गुड मॉर्निंग आज के वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्रेस के अंदर मिडिल वेयर्स क्या होते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सो middlewares जो हैं how does Node.js middleware works middlewares क्या होते हैं, वो किस प्रकार से काम करते हैं। सो, जब भी आप कोई एपीआई पे request करते हैं और वो request आप चाहे पोस्टमैन से करें, चाहे आपकी एंड्रॉयड एप्लीकेशन से, चाहे आईओएस से, आप कहीं से भी अगर कोई एपीआई आपने बना रखी है और आप उस पर request करते हैं तो उन request को हैंडल किया जाता है एक्सप्रेस के थ्रू। सो एक्सप्रेस आपको एक ऐसा फीचर देता है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपके इनकमिंग पैरामीटर्स को आप रिसीव करके देन उसको आप प्रोसेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई इंफॉर्मेशन आपने आपने रिसीव करी है, आपके पास लेट से फर्स्ट नेम आ रहा है। अब फर्स्ट नेम आने के बाद आपको जो है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को दोनों को आपको एक साथ मर्ज करके आपको response में देना है, तो डेफिनेटली इनकमिंग पैरामीटर को आपको रिसीव करके देन उस पर कुछ प्रोसेसिंग करनी है एंड देन आप उसको response दे सकते हो अपने क्लाइंट को। सो request और response का फ्लो किस प्रकार से होता है? request आती है हमारी एक्सप्रेस पर, हमारी request आएगी और request आने के बाद वो कुछ middleware फंक्शन से होते हुए आप क्लाइंट को क्या देते हो, response देते हैं। उन middleware फंक्शंस को हम नेक्स्ट कहते हैं। तो थोड़ा सा हम थ्योरी पढ़ लेते हैं। The request response cycle of Node.js are interpreted by middlewares. तो मिडिलवेयर्स क्या है? कुछ इस प्रकार से कोई फंक्शंस हैं, मिडिलवेयर्स कुछ ऐसे फंक्शंस हैं जो कि आपकी request और response को वो इंटरप्रेट करते हैं। इंटरप्रेट का मतलब है कि जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है पहले वो किससे होके गुजरती हैं, middleware से होके गुजरती हैं, उसके बाद जो है लास्ट में आप response पे जा सकते हो। सो अगर हम इस डायग्राम में लेफ्ट टू राइट चलें तो लेफ्ट में आप देखिए क्लाइंट request आई, सबसे पहले पहले सर्कल पे जा रही है, मतलब वो पहले middleware से होते हुए और उस middleware में जो है नेक्स्ट मेथड को कॉल किया गया है, तो नेक्स्ट मेथड क्या करेगी, वो दूसरे middleware पर request को ट्रांसफर करेगा। फिर आपकी request तीसरे middleware, चौथे middleware, पांचवें middleware और ऐसे कितने भी middleware आपके पास हो सकते हैं। और request आपके पास आई, और डायरेक्ट रिस्पॉन्स भी दे सकते हो। मतलब दो केसेस हो सकते हैं, या तो आपने बिल्कुल middleware यूज ना किया हो या फिर आपने middleware यूज किया हो। अगर आप middleware यूज कर रहे हो तो एक से ज्यादा कितने भी middleware हो सकते हैं और आप बिल्कुल भी middleware यूज नहीं कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा तो मैं सारे केसेस आपको एक्सप्लेन करूंगा। पहला केस कोई middleware नहीं आ रहा है, दूसरा केस एक middleware आ रहा है, तीसरा केस दो middleware आ रहे हैं। ऐसे मैं धीरे धीरे करके हर एक चीज को आपको बेसिक से समझाने की कोशिश करूंगा। यहां पर कुछ और हम पढ़ते हैं। It has the access of various feature including request response object. तो जब भी आपके पास request आती है तब आपके पास दो ऑब्जेक्ट होते हैं। उन दो ऑब्जेक्ट का नाम है RES और REQ। REQ का मतलब हो, हो गया request ऑब्जेक्ट और RES का मतलब हो गया response ऑब्जेक्ट। तो जब भी आपके पास कोई request आती है तो आपके पास एक्सेस होता है दो ऑब्जेक्ट को एक्सेस करने का, वो REQ ऑब्जेक्ट है और RES ऑब्जेक्ट है। यदि आपको इनकमिंग पैरामीटर को रीड करना है तो आपको जो है REQ ऑब्जेक्ट को रीड करना पड़ेगा। ठीक है, सो यहां पर हम देखते हैं as well as the request response cycle next method. Middleware functions execute a variety of task. So middleware function क्या-क्या कर सकते हैं उसके बारे में हम कुछ तीन चार पॉइंट्स हम पढ़ लेते हैं। पहला है execute any type of code efficiently. So middleware है किसी भी प्रकार का कोड आपके लिए एफिशिएंटली वो एग्जीक्यूट कर सकते हैं। Change the request and response object quickly, मतलब आपको request और response ऑब्जेक्ट में कुछ चेंजेस करने हैं तो आप middleware को यूज कर सकते हो। तीसरा ऑप्शन क्या है, terminate the request response automatically. आपके पास कोई request आई और आपको तुरंत उसको प्रोसेस नहीं करना है, हैंडल ही नहीं करना है, तो आप एक middleware लगा के भी उस अपनी request को टर्मिनेट करवा सकते हैं। चौथा आप क्या काम कर सकते हैं, invoke the middleware in the stack that immediately available. आप जो है किसी और middleware को भी तुरंत इन्वोक करवा सकते हैं, जैसे कि यहां पैरेलल केसेस में हो रहा है। तो चलिए एक एग्जांपल हम देखते हैं। उससे पहले हम नेक्स्ट के बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं, व्हाट इज नेक्स्ट। और चूंकि आपको देखते ही यहाँ पैरेंथेसिस लगा रखा है, मतलब एक बात तो आप कह सकते हो कि सर नेक्स्ट जो है एक मेथड है। तो नेक्स्ट एक मेथड है, एक middleware फंक्शन है। So next is a middleware function. Once the middleware code is completed, calls the control to another function. मतलब जब आपके पास request आती है तब वो पहले middleware पर आएगी और आपको request को अगले फ्लो पर ट्रांसफर करने के लिए कॉलिंग किसकी करनी पड़ेगी, नेक्स्ट मेथड की कॉलिंग करनी पड़ेगी। अगर आपने नेक्स्ट मेथड की कॉलिंग नहीं किया तो आपका फ्लो वहीं रुक जाएगा, आपका फ्लो जो है कोड का एग्जीक्यूशन का फ्लो आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो आपको नेक्स्ट मेथड की कॉलिंग करनी पड़ेगी। तो चलिए एक कोड एग्जांपल की सहायता से हम middleware को समझते हैं। तो सबसे पहले आप अपने कोड प्रोजेक्ट में चले जाइएगा। सो इस कोड प्रोजेक्ट में जाके मैं इसको स्टार्ट करता हूं।
और यहाँ से मैं जो है एक पोस्टमैन भी आपके लिए ओपन कर देता हूँ। सो पोस्टमैन आप लिखिएगा, पोस्टमैन आपको लॉन्च करना है। और middleware फंक्शंस जो होते हैं वो दोनों ही मेथड्स पे लगाए जा सकते हैं, गेट और पोस्ट। सो मैं आपको दोनों ही, अ, जो है टास्क करके बताऊंगा, सारी चीजें Step By Step आपको एक्सप्लेन होगी। Index.js में आप जाइएगा, जो आपका बेसिक कोड चल रहा है उसको आप ओपन कीजिएगा, जो भी आपका बेसिक कोड है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपके पास एक request आ रही है पोस्टमैन से और आप एक जेसन पेलोड भेज रहे हो। तो अगेन पेलोड जो है बेसिकली वो एक आप जेसन का डेटा भेज रहे हो। सो उसको मैं आपको बताता हूं। ठीक है, तो यहां पर आपके पास एक एपीआई है पोस्ट मेथड में और आप बॉडी के थ्रू जेसन एक पेलोड भेज रहे हैं। आपने अपना, अ, नेम भेजा है, फॉर एग्जांपल आपने अपना नेम भेजा है OKLABS, और, अ, आपने एक नेम भेजा है OKLABS, और वहां पर response में हमें ये चाहिए कि response में हमें कुछ ऐसा चाहिए कि OKLABS the mission is to educate students for IT basically. So ऐसा कुछ मुझे इंफॉर्मेशन करना है तो, अ, किस तरीके से हम अपने इनकमिंग पेलोड को, इनकमिंग request को हैंडल करके एडिशनल इंफॉर्मेशन अटैच कर सकते हैं middleware के थ्रू, वो आज हम देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहला काम आपका ये करना है कि आपका जो middleware फंक्शन होता है वो आपके राउट और लास्ट वाले कॉलबैक के बीच में होता है। सो बीच में होता है तो यहां पर मैं एक कॉमा और लगा दिया, और middleware क्या है, बेसिकली एक फंक्शन होता है। सो यहां पर मैंने जो है एक फैट एरो फंक्शन यूज किया। ठीक है, मैंने क्या यूज किया, एक फैट एरो फंक्शन यूज किया।
ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मेथड के अंदर मैं थोड़ा सा टास्क बार हाइड कर देता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको स्पेस मिले। और यहाँ पर आप देखिएगा मैंने क्या किया, जो मेरी पोस्ट मेथड थी, पहला जो पैरामीटर होता है वो एंड पॉइंट होता है, दूसरा पैरामीटर कॉलबैक होता है। सो एंड पॉइंट और कॉलबैक के बीच में आप एक फंक्शन लिख सकते हो, मैंने लिख दिया है, और ये फंक्शन और कुछ नहीं बल्कि एक middleware है। अगर आप middleware लिख रहे हो तो middleware भी request और रिस्पॉन्स पैरामीटर एक्सेप्ट करता है, ये लिखना ही है आपको, ठीक है। ये आपने request comma, request comma response आपने लिखा। अब जो भी आपको टास्क करना है आप अपना लॉजिक यहां पर लिख सकते हैं। सो जैसे कि, अ, यहां पर मैंने आपको क्या बोला कि जब भी मैं पोस्टमैन से हिट करूंगा, और यहां से मैंने पोस्टमैन से हिट किया और उसके बाद OKLabs welcome to the world of education, ऐसा कुछ मैं करना चाहता हूं। तो बेसिकली यहां पर क्या करूंगा, मैं इस request ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई कर दूंगा। सो, जैसा कि मैंने आपको थ्योरी के अंदर बता रखा है, सो, ये रहा। So change the request response object quickly. So दूसरा पॉइंट आप देखना request response पॉइंट में, हाँ Sunil, so change the request response object quickly. तो यहां पर जो है हम request ऑब्जेक्ट को चेंज करने जा रहा हूं। सो बेसिकली आप अभी यहां पर आप क्या देख सकते हैं कि पोस्टमैन में क्या आ रहा है। जैसे ही मैं रिस्पॉन्स करूंगा तो यहां पर हमारे पास रिस्पॉन्स आ जाएगा, बट रिस्पॉन्स में मैं चाहता हूं OKLabs the world of welcome to the world of education, इस प्रकार से मैं कुछ रिस्पॉन्स को मॉडिफाई करना चाहता हूं। So R E Q dot request dot body dot, और आपके पैरामीटर का नेम क्या है, name, request dot body dot name को हमें करना क्या है, request dot body dot name, और कंकैटिनेट करना है मुझे welcome to the world of education, welcome to the world of education, ऐसा कुछ मैंने जो है इसमें कंकैटिनेट कर दिया। इसको सेमीकोलन करें और आप देखिए मैंने क्या किया, request dot body dot name को लिया और उसी request dot body dot name में एक मैसेज मैंने कंकैटिनेट करवा दिया। और चूंकि हम जावास्क्रिप्ट में काम कर रहे हैं इसलिए कंकैटिनेशन का कौन सा ऑपरेटर होता है, प्लस। सो यहां पर मैंने प्लस यूज किया। एंड then सबसे इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखना है, middleware के फंक्शन के अंदर सबसे लास्ट स्टेटमेंट आपका क्या होना चाहिए, नेक्स्ट मेथड होनी चाहिए। अगर ये नेक्स्ट मेथड आप स्किप कर गए तो request आपकी अगले कॉलबैक पर नहीं जा पाएगी। सेव करते हैं और देखते हैं यहाँ रिस्पॉन्स में क्या आ रहा है। रिस्पॉन्स में यहाँ पर जो भी रिस्पॉन्स आएगा वो यहाँ पर मुझे देना पड़ेगा। जैसे मैंने मैसेज दिया और मैसेज क्या है मेरा, मैसेज मेरा है request dot body dot name, क्योंकि जो मैसेज आ रहा है वो कि वही करना है। तो देखिए मैं, मैं यहां से अपनी request बॉडी को जो है वो थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा हूं। सो देखते हैं क्या होता है। और I think सबसे पहले तो आप इसको चालू कर लेना। सो यहां पर मैं गया और जो है मैंने npm स्टार्ट किया ये देखिए, ये मेरी एप्लीकेशन चल रही है और ये हमारा रहा पोस्टमैन। और देखते हैं पोस्टमैन में क्या होता है। मैं request करने जा रहा हूं, मेरी request हो रही है और again next is next is not defined.
आपने Function को भी डिफाइन नहीं कर रखा है। एक ती, तीन पैरामीटर आते हैं इसमें, तीन पैरामीटर।
Request, हाँ एक चीज स्किप कर गया हूं मैं, sorry. Request, response and callback में नेक्स्ट देना पड़ेगा। सो ये आप दे देना। सो मैं थोड़ा सा स्किप कर गया था। तो यहां पर आपको middleware फंक्शन के अंदर request, response and next आपको देना है एंड then next की कॉलिंग करनी है। सेव करें और अगर आपकी मोस्ट प्रोबेबल है आपका नोड क्रैश हो जाएगा तो आप बंद करें, कंट्रोल सी करके नोड को बंद करें और वापस से चालू करें। और मैं वापस से एनपीएम स्टार्ट करता हूं यहां से एंड पोस्टमैन से एक बार और request को हिट करके देखेंगे। सो देखते हैं यहाँ पर ये जैसे ही चल जाएगा मैं request करूंगा। यहाँ पर ये हुआ और मैंने सेंड पे क्लिक किया और देखिए हमारा request पैरामीटर मैंने भेजा तो OKLABS था, मगर response में मिल क्या गया मुझे OKLabs, welcome to the world of education. So इस बात से ये प्रूफ हो गया है कि middleware की सहायता से आप इनकमिंग request को आप चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। सो, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं हमारे पास। सो, ये हो गया। अब आप एक से ज़्यादा middleware यूज कर सकते हो। तो जैसे ये फर्स्ट middleware हो गया, comma second middleware. So second middleware को आप फैट एरो से न बनाते हुए ऐसे भी आप बना सकते हैं। सो मैं आपको देखिए अब दूसरा तरीका बता रहा हूं। सो अगेन इसके अंदर request कॉमा response कॉमा आपको क्या करना है, नेक्स्ट यूज करना है और सबसे लास्ट स्टेटमेंट कौन सा होना चाहिए, नेक्स्ट होना चाहिए। सो, यहां पर अगेन मैं यहां पर क्या लिखूंगा, request dot body dot name is equal to request dot body dot name और अगेन मैं कंकैटिनेट करूंगा और यहां पर मैंने लिख दिया let's start, let's start the tutorial, let's start the tutorial. So देखिए मेरी पास जो request आई OKLABS आया, OKLABS में मैंने request को मॉडिफाई किया, अगले middleware पे भेजा, फिर request को मॉडिफाई किया, फिर मैंने अगले कॉलबैक पे भेजा। सो, मेरे नंबर ऑफ जो मिडिलवेयर्स हैं वो कितने भी हो सकते हैं। सो, यहाँ पर मैं अभी दो middleware आपको यूज करके बता रहा हूँ। और अब देखिए मैं, मैं जो पोस्टमैन से request कर रहा हूँ और मैं यहाँ से request करता हूँ, देखिए OKLabs, welcome to the world of education, let's start the tutorial. So let's start the tutorial में स्पेस नहीं आ रहा था तो मैंने यहाँ से स्पेस दिया और यहाँ से मैंने एंड किया और देखिए मैंने भेजा तो OKLABS था मगर मैसेज में क्या आया, OKLabs welcome to the world of education, let's start the tutorial. और स्टेटस कोड भी देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, 200 आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर जब मैं response दे रहा था तब मैंने response डॉट स्टेटस में क्या दिया है, 200। सो इस वीडियो को जो है मैं लाइव सर्वर पे अपलोड कर देता हूं। सो यहां से मैंने गिट लॉग किया और लास्ट वीडियो हमारा सिक्स वीडियो में अपलोड नहीं कर पाया था, तो डेफिनेटली इसको मैं सिक्स ही बनाऊंगा। So git add dot git commit dash m, और यहाँ से मैंने वीडियो सिक्स, और वीडियो सिक्स में मैंने आज क्या बताने जा रहा हूँ मैं आपको, वो middlewares. So how to use middleware in Node.js, ये मैंने किया। Enter git push origin master, और यहाँ पर ये जितना भी कोड मैंने लिखा है इसको मैं आपके लिए जो है इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ पर पोस्ट के अंदर ये सैंपल कोड मैं लास्ट ही लास्ट में आपके लिए पेस्ट कर देता हूँ। ये पूरा कोड सैंपल आपको मिल जाएगा। मैं इसको मैंने रिफ्रेश कर दिया एंड then आप इस tutorial को अगर फॉलो करेंगे तो पूरा थियोरेटिकल डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर आपके लिए मेंशन कर दिया है। Thank you.
मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो इसको आप लाइक करें, फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। Thank you.